दोस्तों, the Kashmiri files movie आप ज़रूर देखें। या फिल्म देख के ना आप भी आश्चर्य हो जाएंगे कि हमने अपने इतिहास में एनसीईआरटी बुक हो या सीबीएसई बुक, जो भी बोर्ड हो आपका, उसमें मुग़ल, बाबर, तुगलक सभी के बारे में हमने पढ़ा है, पर 1990 की जो घटना के बारे में हमें किसी भी बुक में नहीं मिला है। इतिहास में हमने सब कुछ जाना, ऋग्वेद, पुराण सब कुछ जाना, लेकिन इसके बारे में हम लोगों ने कभी नहीं जाना है। आप मानिए कि the Kashmiri file movie में अगर 10% ही वह सीन दिखाया गया, अगर 100% वो मूवी दिखाया जाता, वो सीन अगर दिखाया जाता, तो आपके साथ वो कैसा महसूस होता। जिन लोगों के साथ यह घटना बीती होगी ना यार, वो रो गए होंगे, वो मर गए होंगे, वो जिंदा नहीं रह सकते। हम मैं अभी देख के आ रहा हूँ, ये आप देख सकते हो, मैं अभी ऑन the way हूँ। ये देख सकते हैं मैं अभी ऑन the way हूँ और साइकिल से, ये मेरा साइकिल है और मैं इधर आ रहा हूँ। तो जब फिल्म ख़त्म हुई है और मैं बाहर आया और सच में यार आंसू रुक नहीं रहे थे। मैं सोच रहा था कि ये वीडियो बनाऊँ तो सिर्फ अपना ऑडियो दे देता हूँ, फेस ना लाऊँ, बट यार फिल्म जरूर देखें आप, आप फिल्म जरूर देखें। आप सोच नहीं सक रहे कि कोई अपना घर का आंगन छोड़ के, अपने कश्मीर को छोड़ के कोई और कहीं जाके बस रहा है। यार आपसे मैं सवाल पूछता हूँ कि क्या आप कभी अपने घर को छोड़ के कहीं और बसने की सोचेंगे? उनके साथ जो घटना हुई ना, वो तो हम लोग बयान नहीं कर सकते, परंतु अगर आपके साथ 1% भी हुई, आप एक बार सोच के देखिए कि अगर वो घटना आपके माँ बहन के साथ हुई हो तो क्या आप जी पाएंगे? ये बहुत ही दर्दनाक घटना इस फिल्म में दिखाई गई है। यहाँ इस बारे में जानना, इस फिल्म के बारे में जानना हम सभी भारतवासियों के लिए बहुत ज़रूरी है, चाहे मुस्लिम हो, चाहे हिंदू हो, चाहे सिख हो, चाहे ईसाई हो। कश्मीर में जी ये जो हुआ, पंडित, हिंदू पंडित कश्मीर के अनुसार पंडिती कश्मीर के साथ जो हुआ है, यार मेरा जन्म तो 1989 में हुआ था और 1990 में ऐसी घटना हुई। मैं मतलब लास्ट सीन जो देख के हुआ ना कि उस महिला को काट दिया गया अर्धनंगर करके, यार किसी के जिसने भी घटना अपने सामने देखी होगी ना उस वक्त, यार वो मर गया होगा, यार वो मर गया होगा। कैसे बताऊं मैंने यार, वहाँ पे सिर्फ हिंदुओं के साथ नहीं, मुस्लिम के साथ भी, सिख के साथ भी, ईसाई के साथ भी ये हुआ ही होगा, क्योंकि ये साले लोग जिहादी लोग हवस के पुजारी हैं। ये अपना मकसद कायम करना चाहते हैं कि फ्री कश्मीर चाहते हैं, इनको बस आज़ादी चाहिए। आप कृपा करके ये मूवी ज़रूर देखें और इनसे आप सोचे समझे। और भारत सरकार से मैं डिमांड बस करना चाहता हूँ कि इतिहास में इसका भी एक चैप्टर अब डालें, इनकी भी पुस्तकें हम सभी को पढ़नी चाहिए। और माननीय प्रधानमंत्री जी जी जो 370 धारा उन्होंने हटाया है, यार बहुत खुश हूँ, बहुत खुश हूँ। बहुत ज़रूरी है ये हटना। कश्मीर सिर्फ कश्मीर वासियों का नहीं, हमारा भी है। उसमें जितना कश्मीर वासियों का हक है उतना हमारा भी हक है। वहाँ के मुस्लिम भाई, हिंदू भाई, सिख भाई, चाहे क्रिश्चियन भाई, अदर जो भी कम्युनिटी के भाई हों, वो सब हमारे भाई हैं। और फिल्म कृपा करके ज़रूर देखें। बस इतना ही कहा कि मैं अपना वक्ता समाप्त करता हूँ।